नमस्ते दोस्तों, मैं मौर्य वर्षा, मेरे YouTube चैनल पर आप सबका स्वागत करती हूँ। आज हम भीष्म साहनी द्वारा लिखित अमृतसर आ गया यह कहानी देखने वाले हैं। अमृतसर आ गया यह कहानी भीष्म साहनी की सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध कहानी है और विभाजन की त्रासदी पर आधारित ये कहानी है। यानी इस कहानी के जो विषय हैं जिसमें सांप्रदायिकता की समस्या, विभाजन की त्रासदी, अमानवीय कृत्य का दर्शन, मानवीय संवेदना आदि इस कहानी के जो विषय बन पड़ते हैं। इस कहानी की शैली मय शैली में लिखी गई ये कहानी है, प्रतीकात्मक है, व्यंग्यात्मक कहानी है। इस कहानी में मुख्य रूप से जो पात्र आता है जिसका नाम है बाबू और दूसरे जो पात्र आते हैं तीन पठान। ठीक है, इस कहानी में जो एक ट्रेन का या एक रेलवे का सफ़र और उसमें जो सफ़र करने वाले जो यात्री लोग हैं उनके साथ क्या-क्या घटित होता है, इस पर यह आधारित कहानी है। तो चलिए पहले हम कहानी देख लेते हैं। भीष्म साहनी का स्थान तो आप लोगों को पता ही है, एक प्रख्यात प्रसिद्ध कहानीकार के रूप में वे जाने जाते हैं। उनकी जो वैचारिक पृष्ठभूमि है वह भी मानवीय संवेदना को लेकर, यानी जीवन के जो बिसरते जीवन मूल्य को लेकर उन्होंने कहानियाँ लिखी हैं। सांप्रदायिकता की समस्या आज हमारे देश की एक ज्वलंत समस्या है और सांप्रदायिक तनाव को विस्तृत फलक पर कलात्मक संयम के साथ प्रस्तुत करने का प्रयास लेखक ने इस कहानी के द्वारा किया है। अब भयानक हिंसा, रक्तपात के बीच विभाजन की जो ट्रेजेडी से 15 अगस्त 1947 को स्वाधीन भारत का जन्म हुआ, सारे उत्सव और उल्लास पर अवसाद की गहरी काली छाया पड़ी हुई दिखाई देती है। एक ओर पाकिस्तान बनने की जो घोषणा की जा चुकी थी, दूसरी ओर दिल्ली में स्वाधीनता दिवस के समारोह का भव्य आयोजन किया गया था। लेखक दिल्ली के स्वाधीनता दिवस समारोह को देखने जा रहे हैं। गाड़ी में उन्होंने जो कुछ भी देखा, महसूस किया, वही उन्होंने इस कहानी के माध्यम से हमारे सामने प्रस्तुत किया है। यानी एक एक वर्ण विषय है, वर्णनात्मक तरीके से उन्होंने ये व्यंग्यात्मक कहानी कही है। इस कहानी में इस सत्य को उद्घाटित किया गया है कि सांप्रदायिक भावनाओं को जो विनिष्ट करने के लिए विभाजन कोई उपलब्धि नहीं थी। विभाजन के पश्चात भी जातिगत जो द्वेष है, घृणा है और बहुत सारे अमानवीय कृत्य समाज में दिखाई देते हैं। विभाजन हो चुका है, गाड़ी में बहुत सारे लोग बैठे हैं जिसमें तीन पठान और एक दुबला पतला बाबू विशेष उल्लेखनीय है। यानी जिसमें पाकिस्तान के इलाके से भारत आ रही ट्रेन में बैठे कुछ हिंदू मुसलमान यात्रियों के आपसी व्यवहार, हंसी मजाक रेल के डिब्बे में जो घुसने की कोशिश कर रहे हैं। लोगों के प्रति डिब्बे में बैठे लोगों का जो व्यवहार है तथा खुद के सुरक्षित दायरे के भीतर रहते हुए भी दूसरे पर हावी होने की जो मानसिकता को यहाँ हम देख सकते हैं। ट्रेन में यात्रा कर रहे तीन पठान हैं और एक दुबला पतला जो व्यक्ति है बार बार उसके, उसका मजाक उड़ाया जा रहा है, वह जो बाबू है। ठीक है, गाड़ी में बैठे लोग भविष्य में जीवन की रूपरेखा बना रहे थे। कोई भी अपने भविष्य के प्रति आश्वस्त नहीं था। किसी को इस बात का एहसास नहीं था कि कौन सा कदम सही होगा और कौन सा गलत। पर हँसी मजाक का दौर सामान्य गति से चल रहा था, जिसमें विशेष आकर्षण का केंद्र यानी इस कहानी का जो मुख्य पात्र है पठान और बाबू बने हुए हैं। झेलम स्टेशन से गाड़ी छूटने पर पठान मांस और नान रोटी खाने का जो प्रयोजन बनाते हैं और बाबू को कहते हैं मजाक में कि मांस खाओ, और बाबू को आमंत्रित भी करते हैं, लेकिन बाबू जो मांस खाने से इनकार कर देता है, उसका मजाक उड़ाया जाता है। और वजीराबाद स्टेशन का वातावरण की जो तब्दीली से लेखक की जो पैनी दृष्टि भाप जाती है कि अवश्य दंगा हुआ है और होगा। नए मुसाफिरों के चढ़ने पर हर बार प्रतिवाद और विरोध जो बढ़ता जाता है और चढ़ने वाले चढ़ते जा रहे थे। सभी एक व्यक्ति मेले कुचले कपड़े से युक्त काले रंग की संदूक घसीटते चढ़ता हुआ और किसी को चढ़ने के लिए आवाज़ देता है। सहसा उसकी पत्नी और बच्चा भी गाड़ी के अंदर आ जाते हैं। अब डिब्बे के जो बैठे हुए लोग हैं वो विरोध करते हैं, विरोध के बावजूद भी वो सामान चढ़ाते हैं और ख़ुद भी चढ़ जाते हैं। डिब्बे में बैठे हुए पठान उसे निकालने के लिए बहुत सारी बातें कहते हैं, बिना सोचे समझे लात जमा देते हैं और जो धोखे से उसकी पत्नी के कलेजे पर लग जाता है और वह पीड़ा से चिल्ला उठती है। डिब्बे में सन्नाटा छा गया है, फिर भी मुसलमान उसे निकालना ही चाहते हैं और उसका सामान उठाकर फेंकने लगते हैं। अचानक गाड़ी छूट जाती है और व्यक्ति जो वह चिल्लाने लगता है, सामान पूरा चढ़ नहीं पाया, जल्दी उतरो। अंततः तीनों व्यक्ति उतर जाते हैं। गाड़ी सूने प्लेटफॉर्म को लांघती हुई आगे बढ़ती है। तभी लेखक के बगल में बैठा बाबू जो बाहरी आग से संभवतः दंगा का जो परिणाम था उस लेखक को अवगत कराता है। सभी मुसाफिर की दृष्टि से उसी दृश्य पर लग जाती है। गाड़ी के बाहर छोड़कर आगे बैठने पर सन्नाटा छाया था। बाबू का चेहरा पीला था, यानी डिब्बे में तनाव व्याप्त हो गया था। एक प्रतिक्रिया और होती है कि डिब्बे में जैसे लेखक ने स्पष्ट किया है कि वजीराबाद स्टेशन से उसकी जानकारी होते सात पठानों का तनाव ढीला पड़ जाता है। यानी इस, वह जितनी देर तक जो बाबू है, हिंदू है और ट्रेन के पाकिस्तान के मुस्लिम बहुत सारे इलाके से वो गुजर रही हैं, अंततः वो चुप रहकर सब कुछ बातें बर्दाश्त कर लेता है और वही अपनी भलाई समझता है। परंतु जैसे ही ट्रेन हरवंशपुरा पार करके अमृतसर पहुँचती है, इस दुबले पतले आदमी में गजब का जोश, एक स्फूर्ति और शक्ति का संचार हो जाता है। वह लंबे चौड़े कद काठी के पठानों पर गालियों की बौछार करने लगता है। स्टेशन पर उतरकर जब थोड़ी देर बाद वह ट्रेन में लौटता है तो उसके हाथ में लोहे की जो छड़ होती है, इसका इरादा साफ होता है कि इस बीच वह पठान और उसके जो साथी लोग हैं वो मौका पाकर दूसरे डब्बे में चले जाते हैं। डिब्बों की तलाश में वह आगे बढ़ते हैं, जिनमें मुसलमानों की संख्या ज़्यादा है वहीं पर हो जाते हैं। लेखक लिखते हैं कि जो विभाजन पहले प्रत्येक डिब्बे के भीतर होता जा रहा था, अब सारी गाड़ी के स्तर पर होने लगा। ये उस कहानी का संवाद है, ठीक है। जो विभाजन के पहले प्रत्येक डब्बे के भीतर होता था, अब सारी गाड़ी के स्तर पर होने लगा था। यानी अगले स्टेशन में पूरे दंगे के कारण सन्नाटा, दहशत वातावरण दिखता है। बाबू किसी अज्ञात आशंका से सीट पर से उठकर दो सीटों के बीच जगह पर लेट गया है। पठान मजाक में उसे जो औरत की संज्ञा से अभिहित करता है तो अगले स्टेशन पर उसे जमा जनाना डब्बे में बैठने की सलाह भी देते हैं। बाबू शांत निश्चल बैठा है क्योंकि उसे प्रतिक्रिया नहीं करता। सारा वातावरण बोझिले, अनिश्चित, स्तब्ध, अशांत और सहसा जो दुबला बाबू है उसी आवाज़ में बोलता है, हरवंशपुरा निकल गया है। थोड़ी देर में चिल्लाता है कि शहर आ गया, यानी अमृतसर आ गया। उत्साह से उछल कर खड़ा होता है और उत्तेजित स्वर में चिल्लाता है कि उसे गालियाँ देने लगता है उस पठान को। जितनी यानी अब इतनी देर तक जब वो चुप था, लेकिन जैसे ही अमृतसर आता है, शहर आता है, तो वो चिल्लाने लगता है, गालियाँ देने लगता है। यानी एक हिंदू औरत को लात मारता है कहकर उसे गालियाँ देता है। काफ़ी तनाव में उनके बीच कहा सुनी होती है। अमृतसर आ जाता है। गाड़ी में बैठे जन समुदाय दिलचस्पी से दंगों की खबर पर देख रहे हैं। उन पठानों को दूसरे पठान मिल जाते हैं, वे वहाँ से खिसक जाते हैं, एक साथ वहाँ से चल पड़ते हैं। यानी स्पष्ट है कि विभाजन जो पूर्व में हमें डब्बे में बैठे आदमियों तक दिखता है, अब पूरी गाड़ी के स्तर पर होने लगा है। तभी सहसा बाबू आता दिखता है जिसके हाथ में छड़ है। जैसे मैंने कहा, पठानों के निकल जाने पर अपना आक्रोश और अफसोस व्यक्त करता है। प्लेटफॉर्म पर चहल पहल ज़्यादा है। लेखक को अंदाज़ा हो जाता है कि बाबू का ध्यान पठानों पर था, संभवतः उसके सिर पर जुनून सवार था। गाड़ी पुनः वही समतल गति से चलने लगती है। यात्री नींद में ऊँघ रहे थे, तभी दरवाज़ा पर एक दस्तक सुनाई देती है। कोई निवेदन कर रहा है कि खुदा के लिए दरवाज़ा खोल दो, मेरे साथ औरत ज़ात है, गाड़ी निकल जाएगी। और ये जो याचना कर रहे हैं, उस व्यक्ति ने अस्पुष्ट अस्पुष्ट स्वर के साथ जो सांस ली और उसी वक्त बाबू ने चमकते छेड़ से उस पर भरपूर वार किया। उसके पैर लड़खड़ा गए, उसकी आँखें अधखुली हो रही, होठ फड़वा। क्यों हुआ ये? क्योंकि सामने वाला व्यक्ति जो मुसलमान था और बाबू जो है हिंदू है। आखिर ये जो बात हो रही है कि यहाँ किस गलती की सज़ा उन्हें दी गई है, उसके औरत अभी भी पटरी पर के साथ उन बातों से अनभिज्ञ दौड़ रही है, तभी वह आदमी कटे पेड़ की तरह गाड़ी पर से गिर पड़ा। उसकी पत्नी का भागना भी बंद हो गया, मानो उसका सफ़र एक साथ ख़त्म हो गया। बाबू संयत होकर पुनः अपना स्थान लेता है, ग्रहण करता है। क्या उस व्यक्ति का दोष था? मात्र इतना ही था कि वो मुसलमान था। क्या वो इंसान नहीं था? क्या उसको मारने से इस हिंदू औरत का दर्द मिट गया? या उन पठानों की जो व्यवहार था, उस व्यवहार का बदला ले लिया गया? लेखक ने इन सारे प्रश्नों का उत्तर कहानी के माध्यम से देने का प्रयास किया। यानी सांप्रदायिकता का एक मुख्य कारण विवेक शून्यता है, जिसमें व्यक्ति जात एवं धर्म विभेद जो जो कुछ है व्यक्तिगत स्वार्थ में बंधा होकर अपने मार्ग से भटक चुका है। उसकी आँखों में इंसान के बजाय हिंदू मुसलमान दिखते हैं और वह अपने देश, जाति, धर्म की जो वफादारी है यह जो सिद्ध करने के लिए उन्मादित होकर अमानवीय और पाशविकता का परिचय देता हुआ इंसानों के भेष में एक भेड़ बकरियों की तरह मार डालता है। महज हिंदू मुसलमान होने के कारण लोग निर्दोष होते हुए भी मात्र बदले की जो भावना है, ये उस तत्कालीन समय में देखने को मिलती है। संपूर्ण कथा का केंद्र में मुख्य बाबू है, जिसके माध्यम से लेखक ने ये व्यंजित करते हुए कहा है कि जिस प्रकार जाति और धर्म के ऊपरी जो विभेद है और उस मानवीयता से अमानवीयता का जो प्रादुर्भाव यहाँ प्रादुर्भाव होता है और व्यक्ति विवेक शून्य होकर पाशविकता से पूर्ण कृत्यों द्वारा अपने उन्माद की जो बात करता है। इस संपूर्ण कथा को लेखक ने प्रतीकात्मक व्यंग्य व्यंग्यात्मक शैली में रखकर अत्यंत मानवीय संवेदना की स्पर्श करने वाली ये कहानी है और सहज हिंदू हो या मुसलमान, दोनों अपने अपने इलाकों को में दूसरे के साथ जाति तो करते ही एक जैसी समस्याओं से जूझ रहे एक ही वर्ग के ये लोग अपनों के साथ बदसलूकी और बर्बरता से जो बाज नहीं आते हैं। इसके साथ ही लेखक ने यात्रियों की इस प्रवृत्ति पर भी व्यंग्य किया है और ट्रेन के भीतर जिस तरह ये दहशत दिखाई देती है, इस कहानी में विभाजन की जो स्थिति है उसका दृश्य चित्र हमें इस कहानी के माध्यम से मिलता है। यानी जिसमें हिंदी साहित्य का इतिहास जो गौरव मंडित भी है, ऐसा हम कह सकते हैं। यानी विभाजन की त्रासदी पर आधारित ये कहानी अत्यंत चर्चित कहानी है लेखक की। ठीक है, तो धन्यवाद।